दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले एक ज़रूरी चीज़ आपसे बताना चाहूँगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं, इस समय रेलवे ग्रुप डी की परीक्षा चल रही है और आगे भी चलने वाली है। तो अभी तक रेलवे ग्रुप डी की परीक्षा में जितने भी प्रश्न सामान्य ज्ञान से पूछे गए हैं या फिर जो भी इंपॉर्टेंट है, वो सारे के सारे मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिए हैं। आप एक एक करके उनको ज़रूर देख लें। ये सारे प्रश्न आपको पंद्रह लेक्चर में मिल जाएंगे, जिनमें से वो सभी प्रश्न होंगे जो अभी तक परीक्षा में पूछे गए हैं और जो भी इंपॉर्टेंट है आपकी परीक्षा में आ सकते हैं आने वाली परीक्षा में। तो आप लोग ये पंद्रह लेक्चर जरूर देख लें, क्योंकि प्रश्न लगातार रिपीट हो रहे हैं सारे के सारे शिफ्ट में। इनको अगर आप देखते हैं तो आपकी अगर आगामी परीक्षा है तो आपको बेहद फ़ायदा मिलेगा। आपको ये सारे के सारे प्रश्न फर्स्ट कमेंट में भी मिल जाएंगे। आप एक एक करके सभी को जरूर देख लें।
दोस्तों, अगर आपको चाहिए railway, police, UP triple S C, SSC, bank या फिर किसी अन्य प्रतियोगी परीक्षा का स्टडी मटेरियल, तो आप एक काम तुरंत कर लीजिए। आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे Unacademy का लिंक मिल जाएगा, जहां से आप हमें फॉलो कर सकते हैं और मैसेज कर सकते हैं। आपको जिस प्रतियोगी परीक्षा का स्टडी मटेरियल चाहिए आपको प्रोवाइड किया जाएगा। इसके साथ साथ आपको railway, UP triple S C, SSC की लाइव क्लास भी प्रोवाइड कराई जाएंगी।
दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। बात करेंगे रेलवे भर्ती 2018 संबंध में बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी जो आप सभी के लिए जानना बेहद जरूरी है। लेकिन उससे पहले जो लोग चैनल पर नए हैं उनसे निवेदन है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं आपकी जो री आंसर की आने वाली है रेलवे एलपी टेक्नीशियन के लिए, उसकी डेट आ चुकी है, कब तक आपकी आंसर की आएगी और कब तक आपका और कब तक आपका रिजल्ट आएगा, हर चीज़ को जानेंगे विस्तार से। तो हम लोग यहाँ पर हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर आरआरबी रांची की, आप स्वयं आकर चेक कर सकते हैं। जैसे ही आप यहाँ पर नीचे आएंगे तो आपको एक नोटिस मिलेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, click here to view individual score master question paper with final answer key, तो यहाँ पर आपको करना होगा क्लिक। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये पेज खुलकर आएगा, आप इसको देख सकते हैं। यहाँ पर आपके सामने ये लिख कर आ रहा है, the login to form will be available only between twenty two eleven two thousand eighteen seventeen hours. मतलब आपका जो आंसर की होगा, फाइनल आंसर की, वो बाईस ग्यारह दो हज़ार अठारह को आएगा, यानी कि बाईस नवंबर दो हज़ार अठारह को आएगा और तेईस नवंबर दो हज़ार अठारह तक रहेगा। यहाँ पर लिखा हुआ है, आगे आप देख सकते हैं तेईस बारह दो हज़ार अठारह। तो यहाँ पर आप ये मान सकते हैं कि आपकी आंसर की अगर फाइनल आंसर की बात करेंगे तो बाईस ग्यारह दो हज़ार अठारह को आएगी। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते होंगे, आंसर की आने के बाद दो चार पाँच दिन के बाद लोग अपना ऑब्जेक्शन करना शुरू करते हैं और ऑब्जेक्शन होने के बाद आपका फाइनल रिजल्ट आता है। तो इसके, इसकी प्रक्रिया में लगभग आपको पाँच छः दिन का समय लग सकता है, यानी आपका रिजल्ट जो है वो लगभग लगभग में सत्ताईस अट्ठाईस नवंबर तक आएगा। और रिजल्ट के एक महीने बाद आप समझ सकते हैं चौबीस दिसंबर से आपका सी बी टी टू होना है। तो यहाँ पर आप अनुमान लगा सकते हैं आपके पास समय बहुत कम होगा, लगभग एक महीने का समय होगा सी बी टी टू के लिए। तो उसकी तैयारी में आप जुट जाइए। यहाँ पर आपके आंसर की की बात कही गई है तो आपकी आंसर की आ जाएगी बाईस तारीख को और आपके रिजल्ट की बात करेंगे तो वो रिजल्ट लगभग लगभग में सत्ताईस अट्ठाईस नवंबर तक आने की संभावना है। तो फिलहाल आज के वीडियो में इतना ही, आगे की अपडेट के लिए हमसे जुड़े रहें। धन्यवाद।